So, hello and welcome back to another video, my name is Jimmy और आप देखना है Toxic Marvel YouTube चैनल तो आज हम बात करने जा रहे हैं मोरिबेस मूवी के बारे में क्या खिर वो मूवी जिसे बनाने में इते साल लग गए वाकिर फ्लोप हुई के से तो चलिए शुरू करते हैं हाँ तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी स्टोरी की जिसके बारे में बात तो नहीं करनी चाहिए लेकिन करते हैं हाँ तो जो मूवी हमें दिखाई गई दरसल वो असली मूवी है ही नहीं असली मूवी तो कुछ और ही थी जो की ना तो हमने देखी है और नहीं आगे सो सालों तक देख पाएंगे क्योंकि जो ओरीजनल मूवी थी वो जुलाई 2022 को आनी थी लेकिन नहीं आई पेंडमिक की वज़े से और फिर इसे पहली बार डिले किया गया और अगली तारिक निकाली मार्च 2021 लेकिन रिलीस करने से पहले इन्होंने कुछ रिशूट्स किये फिर भी ये मूवी मार्च मन ही आ पाई और एक बार फिर से डिले हो गई हाँ एक और डिले आया 28 जन्वरी को और फिर इसे मिला एक और लास्ट डिले अप्रेल 2022 में क्योंकि जन्वरी में नोवे होम चल रही थी कि एक मूवी पेसा कमारी है कहां इस मोर्वेस को डालेंगे तो नोवे होम फ्लोप चली जाई की क्या सोस थी सोनी की हाँ तो फिर फाइनली मूवी रिलीज हुई और मूवी फ्लोप चली गई मतलब इतने सारे रिशूट्स और इतने सारे डिलेज के बाद इस मूवी को मास्टर पीस बन जाना चाहिए था जो अभी तक हमने देखी भी ना हो लेकिन सोनी पता नहीं क्या फुकता है हाँ लेकिन सिर्फ यही कारण नहीं है मूवी फ्लोप होने का मूवी फ्लोप होने का एक बहुत बड़ा कारण ट्रेलर भी है मतलब ट्रेलर में तीनों स्पाइडर में के इतने सारे रिफ्रेंस मिले कि तीनों Spider-Man के fans, यह मतलब Spider-Man के fans तो तयारी हो गए तो इस movie को देखने के लिए Spider-Man को इतना रगड़ा गया इसके trailer में वो भी इसलिए ताकि इस movie की hype बन सके तुमने movie में Spider-Man को रगड़ा तो रगड़ा पर कुछ अच्छा सा reference तो दे देते मतलब अगर तुम उसके बारे में सोचो तो इतने loophole निकलेगे कि तुम अपना सर पटक पटक करोने लगोगे कि यह मैंने क्या देख लिया लेकिन मुझे कोई फरक नहीं पड़ता मैं सोनी से उमीद रखता ही नहीं किसी चीज़ से उमीद रखो गई नहीं तो उमीद टूटेगी ही नहीं मुझे स्रिफ सोनी की एक ही movie अच्छी लगी थी Venom I mean दूसरी भी है लेकिन सुपर हीरो मैं बता रहा हूं और सबसे बेककार movie लगी थी Venom Let There Be Carnage लेकिन Morbius देखने से पहले वह भी कोई खास नहीं है उसमें भी main villain को hero ऐसे लास्टों में चबा जाता है ये कोई बात हुई तो बात अच के लिए इतना ही वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में